नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। सौंफ के पानी से घटाएं अपना वजन। जी हाँ दोस्तों, यही है हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक। दोस्तों, सौंफ न केवल एक मसाला है बल्कि यह कई औषधीय गुणों से भरपूर होती है। सौंफ के पानी का सेवन पाचन क्रिया में हेल्पफुल होता है। यह अपच और गैस्ट्रिक जैसी समस्याओं को दूर करने में भी हेल्पफुल होता है। अगर आप अपने भारी वजन से परेशान हैं और मोटापे को कम करना चाहते हैं तो सौंफ के पानी का सेवन करें। दोस्तों, सौंफ का पानी वजन कम करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव माना जाता है। इसके साथ ही सौंफ का पानी पेट की चर्बी को कम करने, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने, खून को साफ करने, पाचन समस्याओं को दूर करने और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी हेल्पफुल होता है। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि किस लिहाज से सौंफ का पानी आपके मोटापे की समस्या को ख़त्म करता है और इसके क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि सौंफ के बीजों में potassium, fibre, magnesium, calcium, vitamin A और सी होता है, जो शरीर को स्वस्थ वजन प्राप्त करने में हेल्पफुल होता है। सौंफ के पानी में कैलोरी बहुत ही कम होती है। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट गुण शरीर की मेटाबॉलिक प्रक्रिया को तेज करके शरीर में जमा चर्बी को तेजी से घटाता है। अगर आप भी वजन कम करने वाले उत्पादों को तलाश रहे हैं तो सौंफ का पानी आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन है, इसका यूज़ आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये भी बता दें कि नियमित रूप से सौंफ का पानी पीने से मेटाबॉलिज्म जो होता है वो बहुत ज़्यादा तेज होता है। मेटाबॉलिज्म वह दर होती है दोस्तों जिसमें हमारी कोशिकाएं हमारे द्वारा खाए जाने वाला भोजन और उससे प्राप्त एनर्जी का उपयोग करती है। इस प्रक्रिया को इंक्रीज करने और तेज करने से हम जो कैलोरी लेते हैं उसका उपयोग हमारी कोशिकाओं द्वारा ज़्यादा तेज़ी के साथ होता है, जिससे हमें अधिक एनर्जी मिलती है और हमारे शरीर से वसा को कम करने में हेल्प मिलती है। इस तरह से दोस्तों सौंफ के पानी का इस्तेमाल करके वजन को कम किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों ये पाचन क्रिया को भी बेहतर बनाता है। जी हाँ, पाचन क्रिया को ठीक करके सौंफ का पानी वजन कम करने के लिए आपकी हेल्प करता है। रेगुलर रूप से सौंफ के पानी का सेवन करके आप कब्ज, अपच, एसिडिटी, पेट की ऐंठन और अन्य समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। औषधीय गुणों से भरपूर सौंफ हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। दोस्तों यह भूख को कम करता है। जी हाँ, सौंफ के बीज में फाइबर अच्छी मात्रा में होते हैं। इसके अलावा सौंफ के पानी का सेवन करने से मांसपेशियों में संकुचन होने लगता है, जिससे कि पेट की मांसपेशियों को आराम मिलता है और भूख को शांत करने में हेल्प मिलती है। जो लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं उनकी प्रमुख समस्या अधिक ज़्यादा भूख लगने के कारण उनका मोटापा बढ़ता है। तो आप सौंफ के पानी का यूज़ करके अपनी भूख को कम करेंगे और जब आपकी भूख कम होगी तो ऑटोमेटिक आपका वजन कम होने लगेगा।
अब दोस्तों एक खास बात कि वज़न को कम करने के लिए सौंफ का पानी कितना पीना चाहिए। तो, तो आपको बता दें कि अगर आप तेज़ी से अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट दो गिलास सौंफ का पानी पी सकते हैं। अगर आपको इसका स्वाद पसंद है तो अभी से शुरुआत कर सकते हैं और इसके लिए आप एक कप सौंफ के पानी से शुरुआत कर सकते हैं। दोस्तों सौंफ के पानी का सेवन करने की कोई विशेष सीमा निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन फिर भी अगर आप सौंफ के पानी से मोटापा कम करना चाहते हैं तो एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा तीन गिलास सौंफ के पानी का सेवन करें। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि शुरुआत आपको एक दिन में एक कप सौंफ के पानी से ही करनी है। यूँ नहीं कि आप शुरू से ही तीन गिलास पानी का सेवन करने लग जाएं, नहीं, इससे आपको बॉडी पर बहुत बुरा इफेक्ट पड़ सकता है। इसलिए किसी भी चीज़ की हम शुरुआत करें तो उसके बेसिक्स को हमें ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। तो इसका भी बेसिक्स यही है कि इसको भी शुरुआत में कम ही इसका सेवन करें और धीरे-धीरे करके आप इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं, लेकिन तीन कप से ज़्यादा आपको नहीं बढ़ानी है, यानी कि तीन गिलास से ज़्यादा आपको ज़्यादा मात्रा नहीं बढ़ानी है। और जैसे ही आपका वज़न कम होने लगे, दिखने लगे, फ़र्क महसूस होने लगे तो इसका यूज़ करना छोड़ दें। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की एक और महत्वपूर्ण जानकारी जो होती है यहीं समाप्त। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इस सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कीजिए और पास में दिए गए इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ऑल के बटन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।